हे गाइस, इस वीडियो में हम जानेंगे चाइना पाकिस्तान के रिसेंटली millitary deal के बारे में और उसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा इंडिया पे। So let's start our video.
So recently अभी द हिंदू में एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था व्हेन दिसंबर को China and Pakistan.
Sign military deal amid tensions with India. तो चाइना पाकिस्तान ने रिसेंटली millitary deal साइन की है, इसके बारे में और जानते हैं। उससे पहले ये प्रैक्टिस क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लो। India is not a member of which of the following? G twenty, ASEAN, SAARC, APEC, I O R A means Indian Ocean Rim Association. आपको इसमें से करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। One three and five only, one and three only, one two three four and five, one three and four only. So इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए वीडियो पॉज करके। एज यूजुअल मैं इसका आंसर वीडियो के एंड में आपको प्रोवाइड कर दूंगी। सो न्यूज़ ये है कि चाइना के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं वो वहाँ के पीपल लिबरेशन आर्मी के चीफ हैं, जिन्हें बोलते हैं जनरल आई फेंगे। तो ये जो जनरल आई फेंगे ये रिसेंटली अभी पाकिस्तान के विजिट पे थे और यहाँ पे उन्होंने जाके सबसे पहले पाकिस्तान के जो लीडरशिप है, वहाँ के प्रेसिडेंट है Arif Alvi and prime minister Imran Khan है, उनसे मिला। बट वो आर्मी के हेडक्वार्टर भी गए रावलपिंडी में जो लोकेटेड है। अब अपने आप में ये बहुत बड़ी न्यूज़ है क्योंकि किसी कंट्री का डिफेंस मिनिस्टर वो भी आर्मी के हेडक्वार्टर में जाना, वो भी चाइना जैसी कंट्री का डिफेंस मिनिस्टर अगर किसी के आर्मी के हेडक्वार्टर को विजिट कर रहा है, so this is a great news. और यहाँ पे इन्होंने बात की है push the military to military relationship, means ये जो अपने मिलिट्री रिलेशनशिप है, जो अपने चाइना और पाकिस्तान की जो रिलेशनशिप है उनको हायर लेवल तक लेके जाना चाहते हैं, मीन्स डिफेंस मिनिस्टर लेवल तक and even though maybe that can be called as prime minister level. So यहाँ तक ये लेके जाना चाहते हैं ताकि ये फ्यूचर में सॉवरेनिटी और जो दोनों कंट्रीज़ की सिक्योरिटी इंटरेस्ट है उनको सेफ गार्ड कर सकें, रीजनल पीस एंड स्टेबिलिटी। अब देखो ये सब तो बात की बात है, बट यहाँ पे हमें ये चीज़ साफ समझ में आ रही है कि ये चीज़ इंडिया के अगेंस्ट यूज़ करने की बात चल रही है। सो इसके पीछे एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग हो सकती है जो कि इन फ्यूचर इंडिया के अगेंस्ट मिलिट्री लेवल पे यूज़ की जा सकती है। सो यहाँ पे इन्होंने अपने व्यूज़ एक्सचेंज किए regarding international relations, regional situations, ये सब पे और military situation and obviously stand off का भी इशू उठा होगा यहाँ पे, and technology cooperation and other equipments पे यहाँ पे इन्होंने डिस्कस किया। एंड इन्होंने रीअफर्म किया their commitment to iron brotherhood and all weather friendship. तो ये आप याद रख सकते हैं, iron brotherhood between China and Pakistan. So यहाँ पे इन्होंने सी पैक के बारे में डिस्कस किया, तो सी पैक के बारे में हम भी डिस्कस कर लेते हैं। सी पैक है क्या? सो सी पैक जो है वो one belt one road initiative का एक पार्ट है।
This is a bilateral project between China and Pakistan जो कि क्रॉस बॉर्डर कनेक्टिविटी बनाने का काम करेगा पाकिस्तान एंड चाइना के बीच में। पाकिस्तान का जो ग्वादर वाला रीजन है उसे ये कनेक्ट करेगा पाक-, चाइना के रीजन से।
सो ये बलूचिस्तान से होते हुए जाएगा, इसके बारे में आपने और भी पढ़ा होगा। एंड ये Middle East, Africa and other regions को कनेक्ट करेगा, ये इसलिए है। One belt one road initiative का एक पार्ट है। वन बेल्ट वन रोड बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट है जो कि अनाउंस हुआ था। एंड इसमें क्या होगा कि एक कनेक्टिविटी एंड कोऑपरेशन मेंटेन करने की कोशिश की जा रही है by China in Asia, Africa and Europe. And इसमें पार्टिसिपेट करना है about 78 countries and this project covers two parts. तो ये एक silk road economic belt part को कवर कर रहा है and twenty first century maritime silk road. तो ये जो मरीटाइम सिल्क रोड है ये पहले भी यूज़ होता था जब इंडिया के जो एंशिएंट इंडिया है उसमें आपने पढ़ा होगा कि मरीटाइम सिल्क रोड का यूज़ किया जाता था। जो हिमालयन वाले रीजन है वहाँ से लोग ट्रेड कर किया करते थे। And silk road economic belt, तो चाइना अपनी वही चीज़ को एंशिएंट चाइना की जो पावर है उसको रिवाइव करने की कोशिश कर रहा है through one belt and one road initiative. So ये रीज़न आप देख सकते हो कि ये जो चाइना का नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस है, जो कशगर वाला रीजन, उसको पाकिस्तान के नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस जो ग्वादर वाला रीजन है उसे कनेक्ट करेगा। एंड ये सीरीज़ ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स होंगे जो इस लेन में लगाए जाएँगे अक्रॉस the roads. And ये जो अल्टीमेटली ये प्रोजेक्ट है ये अल्टीमेटली चाइना के इन्फ्लुएंस को इंक्रीज़ करेगा इस वाले रीजन में, in the Middle East region, for example Iran, Afghanistan, Uzbekistan. Ultimately that will be dependent on China in future. अब जो चाइना के डिफेंस मिनिस्टर हैं वे पाकिस्तान के विज़िट के बाद वो नेपाल के विज़िट पर गए, जहाँ पे भी इन्होंने यही चीज़ कहा सोवरेनिटी, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को सेव करने के लिए, रीजनल सेफगार्ड मेंटेन करने के लिए। तो इन्होंने यहाँ पे काला पानी वाला जो इशू है, जो इंडिया और नेपाल के बीच का इंटरनल डिस्प्यूट है, उसे डिस्कस किया और बोला कि जो इन चाइना है वो नेपाल को फर्मली सपोर्ट करता है। So that is a news because यहाँ पे पाकिस्तान में भी इन्होंने जाके वही किया है, नेपाल में भी वही जाके किया है। तो ये हम बोल सकते हैं कि इन द फ्यूचर चाइना का ये प्लान है कि पाकिस्तान और नेपाल ये दोनों रीजन को सेफ गार्ड करने के नाम पे वहाँ पे अपनी इन्फ्लुएंस बढ़ा सकता है और मे भी पाकिस्तान और नेपाल के साथ मिलके इंडिया के इंटरनल सिक्योरिटी को भी हार्म कर सकता है। सो डेफिनेटली इसका इंडिया पे कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट ही होगा। Since over the year China ने पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है, लॉजिस्टिक प्रोवाइड करना, वेपन्स, आर्म्स ये सब प्रोवाइड करने से लेकर मल्टीलेटरल फोरम में भी चाइना ने पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है, रीजनल फोरम में भी पाकिस्तान की तरफ ही हमेशा रहा है। India is concern primarily because of security reason, क्योंकि जो ऐसे मिलिट्री डील होते हैं वो भी इस लेवल पे defence minister and prime minister level पे वो डी डीस्टेबलाइज कर सकते हैं। वो रीजन के कुछ टेरिटोरियल एक्टिविटीज़ हैं और ये सारी जो एक्टिविटीज़ होती हैं ये सारी चीज़ों को प्रमोट कर सकते हैं, जो कि हमारे लोग ऑलरेडी रह रहे हैं जो गिलगित बल्तिस्तान में।
और जम्मू कश्मीर में जो लोग रह रहे हैं, तो जो परपीट्रेटर्स हैं उन्हें ये मोटिवेट कर सकते हैं इस टाइप के। इससे क्या होता है, सीज़ फायर वायलेशन बॉर्डर पे और ज़्यादा बढ़ जाता है इस टाइप के मिलिट्री डील से। एंड पाकिस्तान अपने आप में बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट कंट्री है। पहले वो अमेरिका पे डिपेंडेंट था, नाउ डेज वो चाइना पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है। अपनी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट से लेकर हर चीज़ पे चाइना पे डिपेंडेंट है। और चाइना यही चाहता है कि उसकी इन्फ्लुएंस जो है वो पाकिस्तान एंड अदर रीजन्स में बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाए। सिंस इंडिया जो है वो टू फ्रंट वॉर अफोर्ड नहीं कर सकता, और चाइना की ये प्लानिंग हो सकती है कि पाकिस्तान और चाइना दोनों मिलके इन फ्यूचर कभी ऐसे वॉर की सिचुएशन बनती है, फॉर एग्जांपल अभी बॉर्डर पे ऐसे सिचुएशन बन गई थी, कभी ऐसी सिचुएशन बनती है तो ये इंडिया को थ्रेट कर सके। ऑब्वियसली ये डायरेक्ट वॉर तो नहीं करेंगे टू फ्रंट वॉर, सो ये इंडिया को थ्रेट करने के एक काम आता है। अब देखते हैं कि इसका लॉन्ग टर्म पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। ओवर द ईयर्स इंडिया ने भी अपनी जो पॉलिसी है, अपना जो टिल्ट है वो रशिया की तरफ छोड़कर अमेरिका की तरफ किया है to threaten Pakistan and to threaten China. USA अभी एक बहुत स्ट्रैटेजिक पार्टनर है इंडिया का, एंड यूएसए को इंडिया की ज़रूरत है और इंडिया को यूएसए की ज़रूरत है। So that can be a win win situation जो हम in future China and Pakistan के अगेंस्ट यूज़ कर सकते हैं। बस प्रैक्टिस क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। इंडिया इज़ मेंबर ऑफ, यहाँ पे ये नॉट नहीं होगा, India is a member of which of the following, G twenty, ASEAN, SAARC, OPEC and I O R A. तो इसका आंसर होगा one, three and five, because India member है जी ट्वेंटी का, सार्क का एंड आई ओ आर ए का, इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन। तो इसका आंसर हो गया A, one, three and five only. So this is the end of our video. Thanks for listening.